नमस्कार, विजन आईएएस के न्यूज़ टुडे के इस अंक में आप सभी का स्वागत है। इस अंक में हम आपके लिए लेकर आए हैं यूपीएससी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण कुछ अहम खबरें। इस अंक के साथ मैं हूँ दिव्या सिंह। आइए सबसे पहले बात करते हैं इस अंक की हेडलाइंस के बारे में। भारतीय रिज़र्व बैंक ने राज्य वित्त 2022-23 के बजटों का अध्ययन शीर्षक से रिपोर्ट जारी की है। RBI ने ऋण हानि से संबंधित प्रोविजनिंग के लिए अपेक्षित हानि आधारित दृष्टिकोण पर डिस्कशन पेपर जारी किया है। वर्ल्ड एम्प्लॉयमेंट एंड सोशल आउटलुक ट्रेंड्स 2023 रिपोर्ट जारी की गई। और न्यायपालिका में नियुक्ति के लिए केंद्र सरकार ने खोज समिति के गठन की मांग की। इसरो के शुक्र मिशन शुक्रयान-1 का प्रक्षेपण 2024 की बजाय 2031 में किए जाने की संभावना है। और आइए अब खबरों पर विस्तार से चर्चा करते हैं। भारतीय रिज़र्व बैंक ने राज्य वित्त 2022-23 के बजटों का अध्ययन शीर्षक से एक रिपोर्ट जारी की है। ये वार्षिक प्रकाशन है। ये रिपोर्ट वर्ष 2022-23 के लिए राज्य सरकारों की वित्तीय स्थिति के बारे में जानकारी, विश्लेषण और मूल्यांकन प्रदान करती है। इस वर्ष की रिपोर्ट की थीम है भारत में पूंजी निर्माण, राज्यों की भूमिका। इस रिपोर्ट में ये कहा गया है कि राज्यों के सकल राजकोषीय घाटे 2022-23 में घटकर सकल घरेलू उत्पाद के 3.4% हो जाने का बजटीय अनुमान है। वर्ष 2020-21 में ये 4.1% था। जब सरकार का कुल व्यय राजस्व प्राप्तियों और दिए गए ऋण की वसूली से प्राप्त राशि एवं गैर ऋण पूंजीगत प्राप्तियों से ज्यादा हो जाए तो उसे सकल राजस्व घाटा कहते हैं। राज्यों का ऋण 2020-21 में जीडीपी के 31.1% की तुलना में वर्ष 2022-23 में कम होकर 29.5% रहने का बजटीय अनुमान है। वर्ष 2022-23 में राज्यों ने पिछले तीन वर्षों की तुलना में ज्यादा पूंजीगत परिव्यय का बजट रखा है। अब इस रिपोर्ट में जो सिफारिशें की गई हैं उसके मुताबिक स्वास्थ्य, शिक्षा जैसे क्षेत्रों के लिए पूंजीगत व्यय के आवंटन में वृद्धि करनी चाहिए। अच्छे समय यानी कि जब राजस्व प्रवाह मजबूत होता है, इस दौरान एक पूंजीगत व्यय बफर निधि के निर्माण पर विचार करना चाहिए। इससे आर्थिक चक्र के माध्यम से व्यय की गुणवत्ता एवं प्रवाह को सुचारू रूप से बनाए रखा जा सकेगा। राज्य वित्त आयोगों के माध्यम से स्थानीय निकायों को समय पर धन के हस्तांतरण के लिए प्रणालियों को मजबूत करना चाहिए। इसके अलावा उच्च अंतर्राज्यीय व्यापार और कारोबारों को प्रोत्साहित करने एवं सुविधा प्रदान करने की जरूरत है। पूंजी निर्माण वो प्रक्रिया है जिसके द्वारा संसाधनों को संयंत्र, मशीनरी जैसी परिसंपत्तियों में तथा शिक्षा, स्वास्थ्य, कौशल विकास आदि के माध्यम से मानव पूंजी में निवेश किया जाता है। वर्ष 2021 में भारत का पूंजी निवेश या फिर कहें कि जीडीपी अनुपात 31.2% था। ये ब्रिक्स के अन्य सदस्य देशों की तुलना में काफी ज्यादा था।
अगली खबर बैंकिंग क्षेत्र से संबंधित है। RBI ने ऋण हानि से संबंधित प्रोविजनिंग के लिए अपेक्षित हानि आधारित दृष्टिकोण पर डिस्कशन पेपर जारी किया है। ऋण हानि से संबंधित प्रोविजनिंग उस व्यवस्था को कहते हैं जिसका उपयोग ऋण के डूब जाने की स्थिति में हानियों से बैंक को बचाने के लिए किया जाता है। इससे प्रभावी वित्तीय रिपोर्टिंग और आवश्यक बैंकिंग पर्यवेक्षण सुनिश्चित किया जाता है। वर्तमान में बैंकों को हुई हानि दृष्टिकोण के आधार पर ऋण हानि से संबंधित प्रोविजनिंग करने की आवश्यकता होती है। वैश्विक स्तर पर इसी मानक को अपनाया जाता है। दूसरे शब्दों में, वर्तमान में ऋण के डूब जाने के बाद बैंकों को ऋण हानि से संबंधित प्रोविजनिंग करने की जरूरत होती है। और आइए अब आपको बताते हैं कि अपेक्षित हानि आधारित दृष्टिकोण क्या है। प्रस्तावित अपेक्षित हानि यानी एस्टिमेटेड लॉस दृष्टिकोण का उद्देश्य सिद्धांत आधारित दिशा निर्देश तैयार करना है। इसके अलावा क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों और लघु सहकारी बैंकों को इस ढांचे से बाहर रखने का प्रस्ताव है। इसके तहत वित्तीय परिसंपत्तियों को तीन चरणों वाले वर्गीकरण के तहत रखा गया है। और इन तीन चरणों की चर्चा करें तो चरण एक में ऐसी वित्तीय परिसंपत्तियाँ शामिल होंगी जिनके ऋण जोखिम में उल्लेखनीय वृद्धि नहीं हुई है। इन परिसंपत्तियों के लिए 12 महीने की अपेक्षित ऋण हानियों को मान्यता दी गई है। इसमें ब्याज से प्राप्त आय की गणना सकल परिसंपत्तियों के आधार पर की जाती है। चरण दो में ऐसी वित्तीय परिसंपत्तियाँ शामिल होंगी जिनके ऋण जोखिम में उल्लेखनीय वृद्धि हुई है। इन परिसंपत्तियों के लिए आजीवन अपेक्षित ऋण हानियों को मान्यता दी गई है। इसमें भी ब्याज से प्राप्त आय की गणना सकल परिसंपत्तियों के आधार पर की जाती है। और इसके अलावा चरण तीन है, इसमें ऐसी वित्तीय परिसंपत्तियाँ शामिल होंगी जिनके डूब जाने के ठोस सबूत मौजूद हैं। इन परिसंपत्तियों के लिए भी आजीवन अपेक्षित ऋण हानियों को मान्यता दी गई है। इसमें ब्याज से प्राप्त आय की गणना निवल परिसंपत्तियों के आधार पर की जाती है। बैंकों को हानि से संबंधित प्रोविजनिंग का अनुमान लगाने के लिए अपने स्वयं के मॉडल को डिजाइन और कार्यान्वित करने की अनुमति दी जाएगी। ऐसे में वर्तमान दृष्टिकोण की समीक्षा करने की जरूरत इसलिए भी है क्योंकि वर्तमान दृष्टिकोण भविष्य की संभावित घटनाओं के आधार पर ऋण हानियों को पहचानने की अनुमति नहीं देता है। बेसल समिति उस अपेक्षित हानि दृष्टिकोण का समर्थन करती है जो वास्तविक हानि को ज्यादा पारदर्शी तरीके से दर्शाता है। वर्ष 2007 से 9 के वैश्विक वित्तीय संकट के लिए हुई हानि दृष्टिकोण को भी दोषी ठहराया गया था। इसके चलते अपेक्षित हानि का अनुमान लगाने को पहचानने में देरी हुई थी। अगला टॉपिक है वर्ल्ड एम्प्लॉयमेंट एंड सोशल आउटलुक ट्रेंड्स 2023 रिपोर्ट जारी की गई। ये अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन द्वारा जारी एक वार्षिक रिपोर्ट है। ये रिपोर्ट 2023 और 2024 के लिए श्रम बाजार से संबंधित अनुमान प्रदान करती है। साथ ही श्रम उत्पादकता वृद्धि में आए रुझानों को भी सामने लाती है। इस रिपोर्ट के मुख्य निष्कर्षों में ऐसा कहा गया है कि वर्ष 2023 में वैश्विक रोजगार में केवल एक प्रतिशत की वृद्धि होगी। वैश्विक बेरोजगारी दर के पाँच दशमलव आठ प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया गया है। उभरते भूराजनीतिक तनाव, महामारी से रिकवरी और आपूर्ति श्रृंखलाओं में मौजूद समस्याओं ने श्रम बाजार में गिरावट के रुझान को बढ़ा दिया है। वर्ष 2022 में महिलाओं की श्रम बल भागीदारी दर सैंतालीस दशमलव चार प्रतिशत थी, जबकि पुरुषों की भागीदारी बहत्तर दशमलव तीन प्रतिशत थी।
एशिया और प्रशांत तथा लैटिन अमेरिका और कैरेबियन में वार्षिक रोजगार वृद्धि लगभग एक प्रतिशत होने का अनुमान है। आईएलओ संयुक्त राष्ट्र की एक विशेष एजेंसी है। इसका मुख्यालय स्विट्जरलैंड के जिनेवा में स्थित है। ये एकमात्र त्रिपक्षीय संयुक्त राष्ट्र एजेंसी है जो एक सौ सतासी सदस्य देशों की सरकारों, नियोक्ताओं और श्रमिकों को एक मंच पर लाती है। इसका उद्देश्य विश्व की सभी महिलाओं और पुरुषों के लिए गरिमापूर्ण कार्य को बढ़ावा देने के लिए श्रम मानक बनाना है। इसका गठन वर्ष 1919 में वर्साई की संधि के तहत किया गया था। इसे सामाजिक न्याय सुनिश्चित करके राष्ट्रों के बीच बंधुत्व को बढ़ावा देने के लिए उन्नीस सौ उनहत्तर के नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। आईएलओ द्वारा प्रकाशित अन्य रिपोर्ट हैं वैश्विक मजदूरी रिपोर्ट और विश्व सामाजिक सुरक्षा रिपोर्ट। न्यायपालिका में नियुक्ति के लिए केंद्र सरकार ने खोज समिति के गठन की मांग की है। विधि और न्याय मंत्रालय ने भारत के मुख्य न्यायाधीश को एक पत्र लिखा है। इसमें कॉलेजियम प्रणाली के माध्यम से न्यायिक नियुक्तियों में पारदर्शिता लाने के लिए खोज सह मूल्यांकन समिति की आवश्यकता को रेखांकित किया गया है। खोज सह मूल्यांकन समिति को पात्र उम्मीदवारों की एक सूची तैयार करने का कार्य सौंपा जाएगा। संबंधित कॉलेजियम इस सूची से न्यायाधीशों की नियुक्ति के लिए उम्मीदवारों की सिफारिश करेगा। सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीशों और उच्च न्यायालयों के मुख्य न्यायाधीशों की नियुक्ति के लिए केंद्र सरकार का एक प्रतिनिधि एसईसी का सदस्य होगा, यानी खोज एवं मूल्यांकन समिति का सदस्य होगा। उच्च न्यायालयों में न्यायाधीशों की नियुक्ति के लिए गठित खोज एवं मूल्यांकन समिति में राज्य सरकार द्वारा नामित एक प्रतिनिधि होगा। वर्तमान में प्रक्रिया ज्ञापन में उल्लेखित नियुक्ति प्रणाली में एसईसी का प्रावधान नहीं है। प्रक्रिया ज्ञापन यानी मेमोरेंडम ऑफ प्रोसेस एक महत्वपूर्ण दस्तावेज है जो न्यायाधीशों की नियुक्ति की कॉलेजियम प्रणाली को शासित करता है। सीजेआई और सर्वोच्च न्यायालय के अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति कॉलेजियम प्रणाली की मदद से संविधान के अनुच्छेद 124 दो के तहत राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। कॉलेजियम प्रणाली एक प्रक्रिया है। इसके माध्यम से सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति की जाती है और उनका स्थानांतरण किया जाता है। सर्वोच्च न्यायालय का कॉलेजियम एक पाँच सदस्यीय निकाय है। इसकी अध्यक्षता वर्तमान सीजेआई करता है और सदस्य के रूप में शीर्ष न्यायालय के चार अन्य वरिष्ठतम न्यायाधीश शामिल होते हैं। उच्च न्यायालय के कॉलेजियम की अध्यक्षता संबंधित न्यायालय का वर्तमान मुख्य न्यायाधीश करता है और दो अन्य वरिष्ठतम न्यायाधीश सदस्य के रूप में शामिल होते हैं। दरअसल कॉलेजियम प्रणाली थ्री जजेस केस के साथ विकसित हुई थी और ये तीन मामले हैं। फर्स्ट जजेस केस 1981 या फिर इसको एसपी गुप्ता मामला भी कहा जाता है। सर्वोच्च न्यायालय ने ये निर्णय दिया था कि राष्ट्रपति भारत के मुख्य न्यायाधीश द्वारा की गई सिफारिश को ठोस कारणों के आधार पर अस्वीकार कर सकता है और इस तरह इस मामले में कार्यपालिका को ज्यादा अधिकार प्राप्त हुए। फिर उसके बाद सेकंड जजेस केस उन्नीस सौ तिरानवे आया, जिसे कि Supreme Court Advocates on Record Association यानी स्कारा बनाम भारत संघ के नाम से भी जाना जाता है। भारत के मुख्य न्यायाधीश को न्यायिक नियुक्तियों और स्थानांतरणों पर केवल दो वरिष्ठतम न्यायाधीशों से परामर्श करने की आवश्यकता है, ऐसा इस केस में कहा गया। और उसके बाद फिर थर्ड जजेस केस आया उन्नीस सौ अट्ठानवे में। इसके तहत भारत के मुख्य न्यायाधीश को न्यायिक नियुक्तियों और स्थानांतरणों पर अपनी राय बनाने के लिए सर्वोच्च न्यायालय के चार वरिष्ठतम न्यायाधीशों से परामर्श करना चाहिए।
इसरो के शुक्र मिशन शुक्रयान एक का प्रक्षेपण 2024 की बजाय 2031 में किए जाने की संभावना है। इसरो के मुताबिक शुक्र मिशन के लिए उसे अभी तक भारत सरकार से मंजूरी नहीं मिली है और इस कारण ये मिशन 2031 तक टाला जा सकता है। वर्ष 2031 में पृथ्वी और शुक्र ग्रह ऐसी स्थिति में होंगे कि अंतरिक्ष यान को शुक्र ग्रह की कक्षा में प्रवेश कराने के लिए न्यूनतम प्रणोदक की आवश्यकता होगी। शुक्रयान एक ऑर्बिटर मिशन होगा। इसके वैज्ञानिक पेलोड में high resolution synthetic aperture radar और ग्राउंड पेनेट्रेटिंग रडार शामिल होंगे। ये मिशन एक दीर्घ वृत्ताकार कक्षा से शुक्र ग्रह की भूगर्भीय और ज्वालामुखीय गतिविधि, उसके धरातल पर उत्सर्जन, पवनों की गति, बादलों के आवरण और अन्य ग्रहीय विशेषताओं का अध्ययन करेगा। और आइए अब बात करते हैं मिशन से संबंधित चुनौतियों के बारे में। आपको बता दें कि शुक्र की सतह पर वायुदाब बहुत ज्यादा होता है। ये पृथ्वी की तुलना में लगभग 90 गुना ज्यादा होता है। इसका वायुमंडल बहुत ज्यादा जहरीला और सल्फ्यूरिक एसिड से भरा हुआ है। इससे शक्तिशाली ग्रीन हाउस गैस प्रभाव उत्पन्न होता है। शुक्र ग्रह के लिए और भी कई मिशन भेजे गए हैं, जैसे रूस का वेनेरा कार्यक्रम, जापान का अकात्सुकी प्रोजेक्ट, इसके अलावा वेरिटास यानी Venus emissivity, radio science, InSAR, topography और स्पेक्ट्रोग्राफी और स्पेक्ट्रोस्कोपी, नासा का मैरिनर टू और मैगलन और यूरोप का एनविजन मिशन। शुक्र ग्रह सूर्य से दूरी के क्रम में दूसरे स्थान पर है। आकार और द्रव्यमान की दृष्टि से ये सौरमंडल का छठा सबसे बड़ा ग्रह है। ये पृथ्वी का जुड़वा ग्रह कहा जाता है क्योंकि दोनों ही ग्रह के आकार, घनत्व और गुरुत्वाकर्षण लगभग समान है। इसका तापमान 850 डिग्री फ़ारेनहाइट है। ये सौरमंडल का सबसे गर्म ग्रह है। सौरमंडल के अन्य ग्रहों के विपरीत ये अपनी धुरी पर पूर्व से पश्चिम दिशा की ओर घूर्णन करता है। और आइए अब आपको बताते हैं सॉलिटरी विंड्स के बारे में, यानी एकाकी तरंगें। भारतीय वैज्ञानिकों ने नासा के मेवेन अंतरिक्ष यान द्वारा रिकॉर्ड किए गए डेटा की मदद से मंगल ग्रह के चुंबक मंडल में सॉलिटरी विंड्स की उपस्थिति के प्रारंभिक प्रमाण की पुष्टि की है। सॉलिटरी विंड्स विशेष विद्युत क्षेत्र में होने वाले उतार चढ़ाव हैं जो निरंतर आयाम चरण संबंधों का अनुसरण करते हैं। उनके प्रसार के दौरान उनकी आकृति और आकार कम प्रभावित होते हैं। Mars atmosphere and volatile evolution मंगल ग्रह के वायुमंडल और आयन मंडल का अध्ययन कर रहा है। साथ ही ये मंडल सूर्य और सौर पवनों के साथ कैसे अभिक्रिया कर रहे हैं, इसका भी पता लगा रहा है। और आइए अब बात करते हैं कुछ संक्षिप्त लेकिन महत्वपूर्ण सुर्खियों के बारे में। राष्ट्रीय वित्तीय रिपोर्टिंग प्राधिकरण। राष्ट्रीय वित्तीय रिपोर्टिंग प्राधिकरण ने वार्षिक पारदर्शिता रिपोर्ट तैयार करने और प्रकाशित करने के लिए लेखा परीक्षकों के लिए मसौदा आवश्यकताओं को प्रकाशित किया है। इस कदम का उद्देश्य ऑडिट फर्मों के प्रबंधन और गवर्नेंस में पारदर्शिता को बढ़ावा देना है। राष्ट्रीय वित्तीय रिपोर्टिंग प्राधिकरण का गठन वर्ष 2018 में कंपनी अधिनियम 2013 की धारा 132 एक के तहत किया गया था। ये लेखा परीक्षण पेशे और लेखांकन मानकों की देखरेख करने वाला एक स्वतंत्र विनियामक है। इसका अधिकार क्षेत्र सभी सूचीबद्ध कंपनियों और बड़ी गैर सूचीबद्ध कंपनियों तक फैला हुआ है। किसी मामले की सुनवाई करते समय इसे दीवानी न्यायालय के समान शक्तियां प्राप्त होती हैं। इसमें एक अध्यक्ष सहित अधिकतम पंद्रह सदस्य होते हैं। इसके अध्यक्ष की नियुक्ति केंद्र सरकार करती है।
Advance traffic management system ATMS भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण ने सड़क दुर्घटनाओं को कम करने के लिए राजमार्गों पर एटीएमएस को लागू करने की घोषणा की है। Advance traffic management system real time जानकारी के माध्यम से राजमार्ग यातायात का प्रबंधन करने और सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए एक एकीकृत समाधान है। एटीएमएस को लगभग 3000 किलोमीटर लंबे राष्ट्रीय राजमार्गों के लिए लागू किया गया है। वाणिज्यिक वाहनों के मामले में एटीएमएस वैध फिटनेस प्रमाण पत्र की जाँच करेगा। राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण राजमार्गों पर सुरक्षा मुद्दों की पहचान करने के लिए ड्रोन वीडियो और नेटवर्क सर्वेक्षण वाहन डेटा का विश्लेषण करने के लिए जीआईएस तकनीक का इस्तेमाल करने पर भी विचार कर रहा है। अगला टॉपिक है ऑक्सफैम इंटरनेशनल की survival of the richest report. तो मतलब अब तक आपने डार्विन्स का सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट सुना था, लेकिन अब survival of the richest report भी सुन लीजिए। तो इसमें भारत से संबंधित कई निष्कर्ष दिए गए हैं। इसमें कहा गया है कि भारत में सबसे अमीर एक प्रतिशत लोगों के पास अब देश की कुल संपत्ति का चालीस प्रतिशत से ज्यादा हिस्सा है और इसके विपरीत असमृद्ध वर्ग की आधी आबादी के पास केवल तीन प्रतिशत संपत्ति है। महिला कर्मियों की स्थिति और भी ज्यादा खराब है। महिला कर्मियों को एक पुरुष कर्मी द्वारा कमाए गए प्रत्येक एक रुपए के मुकाबले केवल तिरसठ पैसे मिलते हैं। महामारी शुरू होने के बाद से नवंबर 2022 तक अरबपतियों की संपत्ति में 121 प्रतिशत की वृद्धि हुई है। इस रिपोर्ट में और भी कई सुझाव दिए गए हैं, जैसे संकट के दौरान मुनाफाखोरी को समाप्त करने के लिए एक मुश्त सॉलिडेरिटी वेल्थ टैक्स और विंडफॉल टैक्स को लागू किया जाना चाहिए। साथ ही ये भी कहा गया है कि एक प्रतिशत सबसे अमीर लोगों पर आरोपित करों में स्थायी वृद्धि करनी चाहिए और विशेष रूप से पूंजीगत कर की दर को बढ़ाया जाना चाहिए। और आइए बढ़ते हैं अगले टॉपिक की तरफ। यह है स्टार्टअप इंडिया इनोवेशन वीक। उद्योग संवर्धन और आंतरिक व्यापार विभाग द्वारा हाल ही में आयोजित स्टार्टअप इंडिया इनोवेशन वीक का समापन हुआ। इस दौरान राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस पर राष्ट्रीय स्टार्टअप पुरस्कार 2022 के विजेताओं को सम्मानित किया गया। राष्ट्रीय स्टार्टअप पुरस्कार उन स्टार्टअप्स और सक्षमकर्ताओं को दिया जाता है जो भारत की विकास गाथा में क्रांतिकारी भूमिका निभाते आए हैं। साथ ही न केवल वित्तीय लाभ के संदर्भ में बल्कि समाज पर व्यापक प्रभाव डालने के लिहाज से भी असाधारण क्षमताएं प्रदर्शित करते हैं। डीपीआईआईटी ने असेंड यानी कि accelerating startup calibre and entrepreneurial drive समागम और समागम इवेंट का आयोजन किया था। इस कार्यशाला का उद्देश्य उद्यमिता के प्रमुख पहलुओं पर ज्ञान को बढ़ाना और उत्तर पूर्वी क्षेत्र में एक मजबूत स्टार्टअप इकोसिस्टम बनाने की दिशा में प्रयास जारी रखना है। अगला टॉपिक है अभ्यास वरुण। ये भारत और फ्रांस के बीच एक द्विपक्षीय नौसेना अभ्यास है।
और अब बात करते हैं जैव विविधता की। कतरनिया घाट वन्यजीव अभ्यारण्य। कतरनिया घाट डिवीजन के वन विभाग और नाबार्ड ने अभ्यारण्य के समीप रहने वाले थारू लोगों को कौशल विकास प्रशिक्षण देने की योजना बनाई है। थारू समुदाय दक्षिणी नेपाल में हिमालय के गिरिपद के तराई क्षेत्र में निवासित देशज निर्जातीय समूह है। भारत में ये लोग अधिकतर उत्तर प्रदेश, बिहार और उत्तराखंड में रहते हैं। ये थारू की अलग अलग बोलियां बोलते हैं। थारू हिंद आर्यन उपसमूह की भाषा है। कतरनिया वन्यजीव अभ्यारण्य ऊपरी गंगा के मैदान में स्थित है। ये स्थान उत्तर प्रदेश के बहराइच जिले के तराई क्षेत्र में अवस्थित है। ये दुधवा टाइगर रिजर्व के कोर क्षेत्र का हिस्सा है। ये भारत और नेपाल के बाघ पर्यावास के मध्य रणनीतिक कनेक्टिविटी प्रदान करता है। अगला टॉपिक है जियो स्पेशल हैकाथॉन। विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग ने जियो स्पेशल हैकाथॉन की घोषणा की है। इस हैकाथॉन का उद्देश्य भारत के स्टार्टअप समुदाय से अभिनव और अत्याधुनिक समाधानों को बढ़ावा देना है। साथ ही भू स्थानिक मुद्दों को हल करने के लिए लागू किए जा सकने वाले अनुसंधान कार्यों को मान्यता देना भी है। इसका लक्ष्य न केवल सार्वजनिक और निजी भू स्थानिक क्षेत्रकों के बीच साझेदारी को बढ़ावा देना है, बल्कि देश के भू स्थानिक स्टार्टअप इकोसिस्टम को मजबूत करना भी है। एक्सोप्लेनेट। नासा ने यह सूचना दी है कि जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप ने अपना पहला नया एक्सोप्लेनेट L H S four seven five B खोजा है। एक्सोप्लेनेट सौर मंडल की सीमा से बाहर स्थित ऐसे ग्रह होते हैं जो अन्य तारों की परिक्रमा करते हैं। अब तक खोजे गए अधिकांश एक्सोप्लेनेट्स मिल्की वे आकाश गंगा के अपेक्षाकृत छोटे क्षेत्र में अवस्थित हैं। एक्सोप्लेनेट्स की खोज करना कठिन कार्य है और इसके दो कारण हैं। पहला तो ये है कि ये आकार में छोटे होते हैं और दूसरा कारण ये है कि ये अपने मेजबान तारों के प्रकाश की वजह से दिखाई नहीं देते हैं और यही कारण है कि वैज्ञानिक इन्हें खोजने के लिए पारगमन विधि जैसे अप्रत्यक्ष तरीकों पर निर्भर रहते हैं। इसके तहत किसी तारे के मध्यम होने का मापन किया जाता है जब इसके सामने से कोई ग्रह गुजरता है। अंतर्राष्ट्रीय स्वास्थ्य विनियमन 2005 आईएचआरएस। आईएचआरएस में संशोधनों पर कार्य समूह की पहली बैठक के दौरान भारत ने कुछ संशोधन प्रस्तावित किए हैं, जैसे कि आईएचआरएस को पक्षकार राज्यों के साझे लेकिन विभेदित उत्तरदायित्वों के अनुसार लागू किया जाना चाहिए। इन्हें लागू करते समय पक्षकारों के सामाजिक और आर्थिक विकास को ध्यान में रखा जाना चाहिए। वन हेल्थ की अवधारणा को बढ़ावा देने के लिए पशु और पर्यावरण स्वास्थ्य के अनुरूप मानव स्वास्थ्य का भी आकलन करना चाहिए। इस कार्य समूह से जनवरी 2024 तक अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करने की उम्मीद की गई है। अंतर्राष्ट्रीय स्वास्थ्य विनियमन एक सौ छियानवे देशों के बीच कानूनी रूप से बाध्यकारी समझौता है। इसका उद्देश्य दुनिया भर में संभावित लोक स्वास्थ्य आपात स्थितियों का पता लगाने और रिपोर्ट करने की क्षमता निर्मित करना है। आईएचआर के लिए ये जरूरी है कि सभी देशों के पास लोक स्वास्थ्य घटनाओं का पता लगाने, आकलन करने, रिपोर्ट करने और प्रतिक्रिया देने की क्षमता मौजूद हो।
और आइए बात करते हैं सुर्खियों में रहे व्यक्तित्व के बारे में। तिरुवल्लुवर। तिरुवल्लुवर दिवस 15 जनवरी को मनाया जाता है। ये दिन तिरुवल्लुवर की जयंती को चिन्हित करने के लिए पोंगल समारोह के एक भाग के रूप में मनाया जाता है। उन्हें वल्लुवर के नाम से भी जाना जाता था। वो एक तमिल कवि, संत और दार्शनिक थे। ऐसा माना जाता है कि उनका जन्म मैलापुर में हुआ था। ये स्थल वर्तमान में चेन्नई के निकट स्थित है। मैलापुर चौथी शताब्दी और छठी शताब्दी के बीच विकसित हुआ था। सोलहवीं शताब्दी की शुरुआत में मैलापुर में एकम्बरेश्वर मंदिर परिसर के भीतर एक मंदिर बनाया गया था। ये मंदिर तिरुवल्लुवर को समर्पित है। वर्ष 1976 में वल्लुवर कोटम नामक एक मंदिर स्मारक चेन्नई में बनाया गया था। ये एशिया के सबसे बड़े सभागारों में से एक है। कन्याकुमारी में तिरुवल्लुवर की 133 फीट ऊंची प्रतिमा स्थापित की गई है। वो अपनी कृति तिरुक्कुरल के लिए सर्वाधिक विख्यात हैं। ये कृति राजनीति, प्रेम, नैतिकता और अर्थशास्त्र से संबंधित मामलों पर दोहों का एक संग्रह है। तिरुवल्लुवर के व्यक्तिगत मूल्यों में मेहनत, दया भाव, धैर्य और नैतिकता थी। और आइए अब चर्चा करते हैं सुर्खियों में रहे स्थल के बारे में। मिस्र, यहाँ की राजधानी काहिरा है। मिस्र के राष्ट्रपति भारत के गणतंत्र दिवस के मुख्य अतिथि होंगे। मिस्र अफ्रीका के उत्तर पूर्वी किनारे पर स्थित है। इसके पश्चिम में लीबिया, दक्षिण में सूडान, फिलिस्तीन राज्य क्षेत्र गाजा पट्टी में है और पूर्वोत्तर में इजराइल, पूर्व में लाल सागर और उत्तर में भूमध्य सागर है। मिस्र का भूभाग नील घाटी और डेल्टा द्वारा बाधित विशाल रेगिस्तानी पठार है। स्वेज नहर स्वेज की खाड़ी को भूमध्य सागर से जोड़ती है। ये नहर मिस्र के पश्चिमी भाग को सिनाई प्रायद्वीप से और अफ्रीकी महाद्वीप को एशिया से अलग करती है। मिस्र की पर्वत श्रृंखलाएं हैं पूर्वी उच्च भूमियां और सबसे लंबी नदी है यहाँ पर नील और सबसे ऊंचा पर्वत है माउंट कैथरीन। इसके साथ ही ये अंक समाप्त होता है। अगले अंक में फिर मुलाकात होगी कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों के साथ। तब तक अपने लक्ष्य के लिए तत्पर रहिए और अगर आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगता है तो इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। और अब हमें यानी विजन आईएएस की पूरी टीम को दीजिए इजाजत। नमस्कार।